Hello everyone, welcome back to Indian Twin Mom Vlog. मैं हूँ दनुश्री, कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं बात करने वाली हूँ बेबीज को सेल्फ फीडिंग की हाबिट दिलाना क्यों इंपोर्टेंट है from the early stage of their life. वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो जरूर लाइक, शेर एंड सबस्क्राइब करें बिल्कुल ना भूले चलिए, वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करते हैं What is self-feeding? Self-feeding वो स्टेज है जब बेबी खुद से खाना-खाना सीखता है साथ में उसके co-ordinations and motor skills भी develop होते हैं जैसे वो खुद से खाना-पकरना सीखता है सही तरीके से मूँ में डालना सीखता है ये सारे चीजे वो खुद से सिखता है और धीरे-धीरे वो gradually utensils like spoon, fork, use करके खाना भी सिखता है अब बात करते हैं जैसे एक्सपरिमेंट करना सीखता है जैसे तच करते हैं खाना को फील करने की कोशिश करते हैं फेकते हैं, ये फ्लेवर समझने की कोशिश करते हैं खाने को खेलते हैं सेकिन्ट पॉइंट इस narrative इस से बच्चे अपने आपको express करना सीखते हैं जैसे उन्हें क्या पसंदces, क्या पसंद्संद्स नहीं है 3rd point is self feeding से बच्चा ये समझने सीखता है कि उसे कितना खाना खाना चाहिए to prevent overeating अपने हंगर कि उसको समझने की कोशिश करता है which is I think very important क्यों important है वो मैं आगे बताऊं कि तो वीडियो के साथ बने रही है 4th point is self feeding से बच्चे independent decision लेना सीखते हैं जैसे इन्था मुवें डालना चाहिए कितना बाइट लेना चाहिए कितना बाइट मतलो हैं हैंड से हाथ से खा रहा है तो कितना मुझ खुलना चाहिए स्पून से कितना मुझ खुलना चाहिए यह सारी चीजे को खुद éndipendently करते हैं as बच्चों को सारे काम independently करना जादा पसंद है तो इसलिए वो चीज को जादा अच्छी तरीके से adopt करते हैं and then a happy mood से वो खाने को accept करते हैं अच्छे से खाते भी है last point self feeding बच्चों की oral motor skills में भी development होती है जैसे वो सीखते हैं कि कैसे मुख़ना चाहिए कितना मुख़ना चाहिए बड़ा स्पून है चोटा स्पून है हाथ से खा रहे है तो यह सारी चीजों में कैसे मुख़ना चाहिए then soft texture या hard texture में कितना प्रेशर दे के चबाना चाहिए प्रेशर प्रेशर चाहिए जैसे कभी उनके lips चीन में खाना लगा होता है कभी दात के पास लगा होता है वो किस तरीके से साफ तरीके से खाए या किसे साफ करें ऐसे बहुत सारी चीजों वो खुद करते हैं तो उनके काफी oral motor skills इसमें develop तर्ड पॉइंट है when to start तो आप 6 months से start कर सकते हैं self-feeding जी बिलकुल by the time there 9 to 12 months they indicate कि अब हम ready है तो आप बिलकुल तब तो बिलकुल start कर ही दे फिर by the time there 13 to 15 months वो अगर आपने उनके उनके उपर भरोसा करके पे छोड़ दिया खाने के लिए उनके तरीके से तो by the time there 18 to 24 months बहुत अच्छी तरीके से वो खाना खा लेते हैं आप उनने एक प्लेट दे दीजे चम्मन स्पून या हाथ से जैसे भी वो अच्छे से साफ तरीके से खा सकते हैं मैं हमेशा से self feeding को support करती हूँ more than distraction feeding and force feeding तो एकदम ही नहीं बच्चे एक quality अपने साथ जनम से ही लेके आते हैं वो है finding the food source and eating जब उन्हें भूख लगती है वो रोते हैं चैसे उनका पेट भजाता है वो रोना बन कर देते हैं तो as a parent ये हमारा काम है कि हम उन्हें encourage करें हम उ to understand खुद का जो hunger cues वो कैसे समझे ये इस में help करना हमारा काम है सबसे important point अगर हम encourage करते हैं बच्चों को उनकी capacity से ज़्यादा खाने के लिए force करते हैं तो उस कारण बच्चा हो सकता है कि ना खाने के बहाने ढूंडे उसे अपने hunger cues समझने में problem हो इस वज़े से वो खाने को avoid करें अगर आप force feeding करेंगे तो बच्चा बिल्कुल खाने में interest नहीं लेगा तो इस वज़े से हो सकता है कि वो कभी overeating कर ले जिससे उसको कुछ stomach issues के problem हो जाए और ये भी हो सकता है उसके लेटर लाइफ में eating habits की भी problem हो सकती है तो सबसे important point ये है कि वो अपने hunger cues को अच्छ करना चाहिए उनके इस जब वो बोले की अभी उनका पेट भर गया है तो हमें उस पर trust करना चाहिए otherwise वो अपने एक बहाना ढूनना start कर देते हैं to avoid this and very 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 important point always be with your babies to supervise food to avoid choking hazards and very important is have lots of patience and have lots of fun with your baby in their meal time very important तो इसी के साथ आज का वीडियो मैं खतम करती हूँ next video मेरा होगा self reading के tips and tricks के बारे में मैं बताऊंगी आप लोगो till then take care bye and subscribe to my channel